जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 8 का जो आप लोगों का weekly test होने वाला है 26 तारीख को science का, उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं। तो वीडियो को मैं शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। तो चलिए देखिए, यहाँ पर जो है सबसे पहला सवाल में आपको दिख रहा होगा कि जीवों में उत्तरजीविता के लिए क्या आवश्यक होता है। तो जीवों में जो उत्तरजीविता के लिए पाचन आवश्यक होगा, परिसंचरण आवश्यक होगा, श्वसन होगा या फिर जनन होगा। तो जीवों में उत्तरजीविता के लिए जो आवश्यक होता है वो जनन होता है, याद रखिएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होने वाला है। अगला सवाल देखिए हमारा, जो जीव शिशु को जन्म देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? जो जीव शिशु को जन्म देगा उसको जरायुज कहेंगे, मुकुलन कहेंगे, विखंडन कहेंगे, अंडप्रजक कहेंगे। राइट आंसर हो जाएगा इसका options number A, options number A जरायुज कहा जाएगा। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन पे आइए, कह रहा है कि जो जीव शिशु को जन्म ना देकर अंडा देता है उसे क्या कहते हैं? मुकुलन, जरायुज, विखंडन या अंडप्रजक। तो देखिए अंडा से अंडप्रजक नाम मिलता जुलता है ना, ऑप्शन डी इसका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर देखिए एक चित्र दिया जाएगा, आपसे बोलेगा इसमें चित्र में किस विधि के द्वारा जनन हो रहा है, मुकुलन हो रहा है, आईवीएफ हो रहा है, विखंडन हो रहा है, क्लोन हो रहा है। सबसे पहले आप चित्र को ध्यान से देख लो, इसमें जो हो रहा है बाबू ये चित्र में मुकुलन हो रहा है। क्या हो रहा है? मुकुलन हो रहा है, ठीक है। इसका ट्रिक बता देते हैं हम। देखिए मुकुलन का मतलब मुंह खुलना, देखिए जहाँ तहाँ से मुंह खुल रहा है, इसका खुल रहा है ना, इस तरह से ट्रिक याद रखिएगा। विखंडन का मतलब होता है टूटना, जब कोई टूटेगा तब वो विखंडन होगा, ये टूट कहीं से नहीं रहा है बल्कि इसका मुंह खुल रहा है, ठीक है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर है, अगला सवाल है निम्न में से कौन सा जंतु जरायुज है? तो कौन सा जंतु यहाँ पे जरायुज है? तो मनुष्य, मनुष्य क्या है? जरायुज है। अगला सवाल है कि मानव के नर युग्मक को क्या कहते हैं? तो मानव के नर युग्मक को कहते हैं शुक्राणु। क्या कहा जाता है? शुक्राणु कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से किस जीव में बाह्य निषेचन होता है? तो कौन से जीव में बाह्य निषेचन होगा? तो मेंढक में। किस में होता है? मेंढक में होता है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से किस जीव में कायांतरण होता है? कौन से जीव में कायांतरण होगा ये बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा रेशम कीट, रेशम के कीट में कायांतरण होगा। नेक्स्ट है आपका आंतरिक निषेचन कहाँ होता है? आंतरिक निषेचन कहाँ होगा? तो मादा के शरीर में, मादा के शरीर में आंतरिक निषेचन होता है। अगला सवाल है हमारा कि मादा युग्मक तथा नर युग्मक के संयोजन की विधि क्या कहलाती है? तो ये जो कहलाती है ना, ये कहलाती है आपका आ, बताना है आपको, तो ये कहलाएगी आपका ऑप्शन ए निषेचन। क्या कहलाता है? निषेचन कहलाता है। नेक्स्ट है एक युग्मनज में पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या कितनी होती है? तो एक युग्मनज में पाए जाने वाले केंद्रकों की जो संख्या होगी वो हो जाएगी आपका एक, ऑप्शन ए, ठीक है। अगला सवाल है हमारा विखंडन द्वारा जनन निम्नलिखित में से किस जीव में होता है? तो विखंडन के द्वारा जो जनन होता है वो अमीबा में होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका मादा जनन अंग है। यहाँ पे मादा जनन अंग बताना है कौन है? तो गर्भाशय। गर्भाशय क्या है? मादा जनन अंग है।
अगला सवाल है हमारा, लैंगिक जनन में भाग कौन लेता है? <clears throat> तो लैंगिक जनन में जो भाग लेगा वो लेगा एक नर और एक मादा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मादा जनन अंग इसमें से कौन है आपको बताना है। तो मादा जनन अंग है एक जोड़ी अंडाशय। मादा जनन अंग में क्या होता है? एक जोड़ी अंडाशय होता है। अब यहाँ पे देखिए रिक्त स्थान को भी देखिएगा, क्योंकि रिक्त स्थान से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनाकर पूछ लिया जाता है, इसीलिए यहाँ पर जो है ये भी इम्पोर्टेंट है। जंतुओं में नर युग्मक डैश कहलाते हैं, तो वो कहलाते हैं आपका शुक्राणु। क्या कहलाते हैं? शुक्राणु। यहाँ पे आप लोग शुक्राणु भर लीजिए। दूसरा सवाल है आपका कि मादा युग्मक तथा नर युग्मक के संलयन से डैश बनते हैं, तो क्या बनते हैं? तो युग्मनज बनते हैं। क्या बनते हैं? युग्मनज, है ना, क्या बनते हैं? युग्मनज। यहाँ पे आप लोग युग्मनज भरिएगा। नेक्स्ट है युग्मनज विकसित होकर डैश का निर्माण करते हैं, तो युग्मनज विकसित होकर के भ्रूण का निर्माण करते हैं। यहाँ पे आप लोग भ्रूण भरिएगा, ठीक है। अगला सवाल है हमारा कि वह जनन जिसमें मात्र जीव की आवश्यकता होती है क्या कहलाती है? तो उस जनन को अलैंगिक जनन कहते हैं। क्या कहते हैं? अलैंगिक जनन कहते हैं, ठीक है। उसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा कोई मेल या फीमेल का। तो अंडाशय, अंडाशय और शुक्राणु के संलयन को क्या कहा जाता है? तो अंडाशय और शुक्राणु के संलयन को निषेचन कहा जाता है। क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं, ठीक है। ये वाला भर लीजिएगा यहाँ पे। सिक्स में आते हैं, कह रहा है आपसे कि विशेष परिवर्तन के साथ शिशु का वयस्क में परिवर्तन होना क्या कहलाता है? तो ये आपका कायांतरण, क्या बोलेगा? कायांतरण, ठीक है। यहाँ पे आप लोग कायांतरण भर लीजिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स में, ठीक है। अगला है प्रथम क्लोन भेड़ का नाम आपको बताना है। तो प्रथम क्लोन भेड़ का नाम था डौली। यहाँ पे आप लोगों को डौली भरना है, ठीक है। यहाँ पे डौली भर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ में भ्रूण की वह अवस्था जिसमें सभी शारीरिक भागों की पहचान हो सके डैश कहलाता है। क्या कहलाता है? तो गर्भ कहलाता है। यहाँ पे गर्भ भरिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपका मनुष्य में डैश निषेचन होता है। मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है। कैसा निषेचन होता है? आंतरिक। मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है। निषेचन के बाद डैश विभाजित होकर भ्रूण बन जाता है। कौन? तो युग्मनज। लास्ट में आपको क्या भरना है? युग्मनज, युग्मनज, युग्मनज यहाँ पे भर लीजिएगा, ठीक है। आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। और प्लेलिस्ट पे जाकर के आप अपने फाइनल एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या नहीं तो आप स्क्रीन पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करके भी आप जा सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you.